Hello students, welcome to the English class of 10th standard. Uh, अभी हम अपनी लास्ट लेसन की के ग्रामर पोर्शन पे पहुँच गए हैं और यहाँ पे हमारा सिलेबस ख़त्म हो जाएगा। अब हम फिर से बाद में ग्रामर की प्रैक्टिस करेंगे। तो ये जो दसवां लेसन है हमारा, उसका टाइटल है Test of True Love. क्या है? Test of True Love माना सच्चे प्रेम की परीक्षा। इसके extract, true false, short notes ये सब हमने सात आठ नौ दस चारों लेसन्स के ओमिट कर दिए हैं क्योंकि ये हमसे एग्ज़ाम में नहीं पूछे जाएँगे। तो जो जो ग्रामर पूछी जाएगी वो हम अब करेंगे। फिर से फर्स्ट ब्लैंक्स वाला मतलब थर्ड क्वेश्चन होगा। फर्स्ट एक्सट्रैक्ट वाला क्वेश्चन, सेकंड ट्रू फॉल्स, उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है उसको हमने नंबर वन दिया है। आपके पास जो दिखाई दे रहा है वो क्वेश्चन नंबर थर्ड होगा वर्कबुक में। ब्लैंक्स हैं ब्रैकेट में, ब्रैकेट वाले वर्ड्स। इनवाइट आमंत्रित करना, अ ग्रेट डील मतलब बहुत ज़्यादा महत्व होना, बिलीव्ड विश्वास करना, एक्सपेक्टेड उम्मीद रखना या किसी से आशा रखना। Nirav expected that Jay would invite him for the party. Nirav को ऐसी उम्मीद थी कि जय उसको पार्टी के लिए इनवाइट करेगा। He believed that they were good friends. उसका ऐसा विश्वास था कि वो बहुत अच्छे दोस्त थे। Their friendship meant a great deal to him. उनकी मित्रता उसके लिए बहुत महत्व रखती थी। तो ये चारों वर्ड्स हमने सही चुनकर सही जगह पर भरे हैं। सेकंड है एक्सप्लेन समझाना, डिसप्लीज्ड किसी को ना खुश करना, रिक्वेस्टेड निवेदन करना, रिफ्यूज मना करना। Neeta requested the teacher to explain the meaning of the meaning of a word. Neeta ने टीचर से रिक्वेस्ट की, निवेदन किया कि वो इस शब्द का मीनिंग समझाएँ। But the teacher refuse to help her. लेकिन टीचर ने वो करने से मना कर दिया। Neeta was very displeased with the teacher. Neeta teacher से बहुत नाराज़ हुई, नाखुश हुई। नाखुश मतलब नाराज़ होना, मतलब उसको अच्छा नहीं लगा कि मैंने टीचर से पूछा और उन्होंने मुझे बताने से मना कर दिया। थर्ड है अट्रैक्टेड बाय मना किसी से आकर्षित होना, करेज मना साहस, अटेंशन मना ध्यान देना, डीप लॉन्गिंग मना किसी चीज़ की इच्छा, बहुत ज़्यादा गहरी किसी की इच्छा होती है ना। Heta did not pay attention to what the teacher was saying. Heta उसकी वो उस पर ध्यान नहीं दे रही थी कि टीचर क्या कह रही हैं या क्या कह रहे हैं। She was attracted by the music that was being played outside. वो उस म्यूज़िक की तरफ आकर्षित हो गई थी जो कि बाहर की तरफ बज रहा था। आउटसाइड माना कहीं क्लास के बाहर बज रहा था, मतलब बाहर कहीं मार्केट जैसा होगा वहाँ पे म्यूज़िक बज रहा होगा, उसकी तरफ उसका ध्यान ज़्यादा था। She had a deep longing to run out and enjoy the music. उसके मन में गहरी इच्छा हो रही थी कि वो वहाँ से भाग जाए और जाकर बाहर के म्यूज़िक को एंजॉय करे। But she did not have the courage to do so. लेकिन उसमें ऐसा करने का साहस नहीं था कि चलती क्लास में से उठ के और भाग जाए और बाहर रोड पे कोई जुलूस निकल रहा है, कोई शादी का वो निकल रहा है और वहाँ पे खूब बैंड बाजे बज रहे हैं और अच्छा गाना चल रहा है, लोग नाच रहे हैं, तो उसकी भी इच्छा होने लगी कि जाके एंजॉय करूँ, लेकिन ऐसा करने का उसमें साहस नहीं था। नेक्स्ट है नोटिस। नोटिस माना ध्यान देना। सपोज मानना, पास्ड बाय पास से निकलना, वहाँ से गुजरना, रिकॉग्नाइज माना पहचानना। Grandfather's friend just passed by but he did not recognize him. Grandfather's के ग्रैंडफादर के फ्रेंड जो हैं वो अभी अभी वहाँ से निकले, but he did not recognize him, लेकिन उन्होंने उसे पहचाना नहीं। I suppose his friend did not notice. मेरा ऐसा मानना है कि उनके मित्र ने का मित्र का ध्यान नहीं गया, ध्यान नहीं गया that grandfather was standing with me. उनका ध्यान नहीं गया कि मेरे दादाजी मेरे साथ ही खड़े थे। नेक्स्ट है नोटेड, मतलब नोट करना, नैरोड माना आंखें छोटी करना, स्ट्रेंथ ताकत, लिफ्टेड माना उठाना। A tall young lieutenant lifted his face. एक लंबे से यंग लेफ्टिनेंट ने अपना चेहरा ऊपर उठाया। नैरोड his eyes, आंखें छोटी करी, एंड नोटेड the time. ऐसे करके दूर से हम किसी चीज़ को देखते हैं तो हमारी आंखें वैसे ही छोटी हो जाती हैं, और उसने टाइम नोट किया। He was waiting for the woman. वो उस स्त्री का इंतज़ार कर रहा था, whose words had given him great strength. उस स्त्री का इंतज़ार कर रहा था जिसने उसको इतनी ताकत प्रदान करी थी।
ये ब्लैंक्स पूरे हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है rewrite the paragraph correcting the underline words. Underline किए हुए वर्ड्स को हमें करेक्ट करना है। अभी at Siddhartha's birth it was foretold that when the youth prince would grow up. अब देखो इसमें एट सिद्धार्थाज नहीं होगा, सिद्धार्थ नहीं होगा, यहाँ पे सिद्धार्थ अपोस्ट्रॉफी ऐसा आएगा। ये जो कॉमा लगाया हुआ है करेक्शन करके हमने जो नीचे आंसर में लिखा है उस कॉमा को हम बोलते हैं अपोस्ट्रॉफी। इसका मतलब है सिद्धार्थ के जन्म पर ऐसा कहा गया था। It was foretold माना पहले से ही कहा गया था that when the when the young prince would grow up, younger नहीं आएगा, यंग आना चाहिए। When the young prince would grow up, कि जब ये यंग प्रिंस बड़ा होगा, ये राजकुमार जब बड़ा होगा, he would give him his wealth, his family and his kingdom to become one of the greatest religious leaders. कि, कि जब वो बड़ा होगा तो अपना धन, अपना परिवार, अपना राज्य सब कुछ त्याग देगा। गिव अप का मतलब छोड़ देना, त्याग देना। वो छोड़ देगा काय के लिए? एक बहुत बड़े महान धार्मिक व्यक्ति बनने के लिए वो सब कुछ अपना त्याग देंगे, एक बहुत बड़े धार्मिक व्यक्ति बन जाएंगे। तो ये हमने यूथ का यंग आना चाहिए और ग्रेटर का ग्रेटेस्ट, ये हमने क्या किया, वन ऑफ the greatest, माना ऐसे हमारे बहुत ही ज़्यादा धार्मिक बहुत व्यक्ति हैं उनमें से ये एक बनेंगे, है ना, one of the greatest religious. तो ये तीनों हमारे करेक्शन हो गए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है select the correct question to get the underline word, है ना। ये भी पहले हम कर चुके हैं कि अंडरलाइन किए हुए वर्ड की वर्ड वर्ड्स जो है वो हमारे आंसर है। हमको ऐसा क्वेश्चन बनाना है कि वो हमारा आंसर आ जाए। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है the peon rang the bell at seven thirty A M. Peon ने सुबह साढ़े सात बजे बेल बजाई। अभी हमारा अंडरलाइन किए हुए वर्ड्स क्या है, सुबह साढ़े सात बजे। तो अब हमको ऐसा प्रश्न पूछना है कि पियोन ने कब बेल बजाई, तो आंसर आ जाएगा साढ़े सात बजे। तो कब के लिए हमेशा मैंने आपको बताया है, हु जब व्यक्ति के बारे में जानना हो तो हु, कारण जानना हो तो वाई, जब समय जानना हो तो क्या आता है व्हेन. तो सी आंसर राइट होगा। नेक्स्ट है Mister Shukla has been working here for for twenty years. Mister Shukla जो हैं यहाँ पर बीस सालों से काम कर रहे हैं। तो इसमें क्या कर रखा है, अंडरलाइन फॉर ट्वेंटी ईयर्स माना बीस सालों से। तो ये बीस साल भी क्या है? समय है है ना? लेकिन कितने लंबे समय से मिस्टर शुक्ला यहाँ काम कर रहे हैं? कितने लंबे समय से? देखो सिंस when नहीं आएगा हु नहीं आएगा वॉट नहीं आएगा। अभी देखो हु और वॉट तो बिल्कुल नहीं आएगा। सिंस when में आपको लगेगा कि यहाँ पे when they रखा है, समय के, समय जानना होता है तो हमने ऊपर वाले में वैन लगाया था तो यहाँ पे भी वैन वाला आना चाहिए। अब इन दोनों में से हमको ए और बी में से चूज करना है तो वो हम कैसे करेंगे? सिंस कहाँ लगाया जाता है? जहाँ पॉइंट ऑफ टाइम होता है। पॉइंट ऑफ माना विशेष टाइम की बात हो रही है कि 20 सालों से रह रहे हैं, लेकिन हमको ये नहीं पता कि 20 साल कौन से, कब से 20 साल उनको हुए हैं या रहते हुए, है ना? तो हम जनरल जब बात करते हैं तो उसके लिए क्या यूज़ करते हैं? How long. अगर यहीं पे दिया हुआ होता कि दो हज़ार एक से रह रहे हैं तो क्या आ जाता? सिंस when. समझ में आया? तो ये फ़र्क होता है जब मेन पॉइंट ऑफ टाइम किसी पर्टिकुलर टाइम की बात की जाती है तो सिंस when लगाया जाता है, और जब जनरल टाइम के लिए बोला जाता है तो how long लगाया जाता है। नेक्स्ट है the teacher noticed Mohan cheating during the test. Teacher ने नोटिस किया मोहन को टेस्ट में चीट करते हुए। अभी अंडरलाइन किए हुए शब्द क्या है? टेस्ट में मोहन को चीट करते हुए। तो टीचर ने किसको चीटिंग करते हुए नोटिस किया, ये प्रश्न आएगा ना, तो बनेगा, तो हमारा आंसर आएगा मोहन को टेस्ट में चीटिंग करते हुए नोटिस किया। तो क्या आना चाहिए? हु नहीं आएगा, हु नोटिस्ड मोहन, तो क्या आज आंसर में आ जाएगा किसने मोहन को चीटिंग कर, टेस्ट में चीटिंग करते हुए नोटिस किया, तो टीचर ने, तो वो आंसर हमको नहीं चाहिए। वॉट भी नहीं आएगा, टीचर ने क्या नोटिस किया, तो मोहन को चीट करते हुए नोटिस किया। फिर what was the teacher doing, teacher क्या कर रही थी, ये भी नहीं आना चाहिए। तो क्या आ जाएगा? Whom did the teacher notice cheating during the test. Teacher ने टेस्ट में चीटिंग करते हुए किसको नोटिस किया, किसको, तो आ जाएगा मोहन को। नेक्स्ट है fourth, Geeta has been studying since six o'clock. देखो यहाँ पे आया ना सिक्स ओ क्लॉक, पर्टिकुलर टाइम बताया है, इसीलिए यहाँ पे सिंस का यूज किया है। Geeta has been studying, Geeta छः बजे से पढ़ाई कर रही है, तो यहाँ पे इसका क्वेश्चन क्या आ गया? Since when has Geeta been studying. How long नहीं लगाएंगे यहाँ पे, क्योंकि छः बजे तीन घंटे से पढ़ाई कर रही है तो how long आता, लेकिन छः बजे से पर्टिकुलर टाइम बता दिया तो सिंस when हो जाएगा। When, when भी नहीं आएगा, हु भी नहीं आएगा, how long भी नहीं आएगा, सिंस when वाला क्वेश्चन बनेगा। Complete the sentences using the functions given in the brackets. Bracket में दिए गए जो फंक्शंस हैं उनको ध्यान में रखते हुए सेंटेंस को हमें कंप्लीट करना है। अभी क्या दे रखा है, teaching you English. Teaching you English का मतलब है duration of time. Duration of time माना आपको टाइम बताना है कि कितने समय से, कितने, कितने समय से, तो हाँ, टीचिंग you English दिया हुआ है तो कितने समय से आपको, अ, इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, तो since when Mister Bhatt is teaching you English. अभी सिंस when भी लगाएँगे क्योंकि हमको ड्यूरेशन ऑफ टाइम बताना है, है ना। अब मिस्टर भट्ट की जगह आप कोई भी नाम आपको जो इंग्लिश पढ़ा रहा हो उसका आप डाल सकते हैं, तो आपका सेंटेंस बन जाएगा। नेक्स्ट है पॉइंट ऑफ टाइम, है ना। वहाँ क्या था, ड्यूरेशन ऑफ टाइम, अभी क्या है, point of time. Jay has been watching TV, Jay TV देख रहा है। हमको पर्टिकुलर टाइम बताना है कि कब से टीवी देख रहा है, तो कुछ भी टाइम आप डाल सकते हो, since eight o'clock, since five o'clock, since nine o'clock. सुबह से टीवी देख रहा है तो सुबह, सुबह के एट ए एम लिख सकते हो, टेन ए एम लिख सकते हो, जो भी आपको टाइम चाहिए आप उससे कंप्लीट कर सकते हो। थर्ड क्वेश्चन है the children have not, इसमें भी पॉइंट ऑफ टाइम है, तो the children have not eaten since morning. Since morning, अब इसमें हमको पॉइंट ऑफ टाइम बताना है, तो since, uh, eight A M, eight o'clock in the morning, आप वो भी डाल सकते हो कि बच्चों ने मॉर्निंग में सुबह आठ बजे से कुछ नहीं खाया, दोपहर हो गई, दो बज रहे हैं, सुबह आठ बजे से कुछ नहीं खाया, तो have not eaten since eight o'clock in the morning. Point of time देना है ना, तो यहाँ पे आप एट ओ क्लॉक, टेन ओ क्लॉक दे सकते हो, है ना। तो टाइम डालना ज़रूरी है क्योंकि पॉइंट ऑफ टाइम आया है। इसको थोड़ा सा करेक्शन कर लेंगे आप। नेक्स्ट है complete the dialogue selecting the correct responses based on the functions given in the brackets. Dialogues हैं और डायलॉग्स पूरे करने हैं, ये भी क्वेश्चन आप कर चुके हो इस तरह का। मोहित और डेविड बात कर रहे हैं, मोहित ड्यूरेशन ऑफ टाइम है ना, डेविड आंसर दे रहा है for more than one, for more than an hour now, माना अब, अब के बाद एक घंटे से भी ज़्यादा, है ना। तो एक घंटे से भी ज़्यादा, है ना। तो मोहित ने क्या पूछा होगा जो डेविड ने ये जवाब दिया कि एक घंटे से भी ज़्यादा। What is this queue for, ये लाइन किसकी है, तुम लाइन में क्यों खड़े हो। Since when have you been standing in the queue, तुम लाइन में कब से खड़े हो। How long have you been standing in the queue, कितने लंबे समय से खड़े हो। इसमें देखो सिंस when वाला आंसर आएगा, क्यों? क्योंकि उसने बोला ना एक घंटे से भी ज़्यादा हो गया मेरे को, मैं लाइन में खड़ा हूँ। मतलब अभी अगर ग्यारह बज रहे हैं तो मैं दस बजे से खड़ा हूँ, तो भले दस बजे आया नहीं है लेकिन अभी जो टाइम हो रहा है उससे एक घंटा पीछे का जो लेंगे तो वो अंडरस्टूड है कि टाइम आ ही जाएगा, इसीलिए सिंस when वाला ऑप्शन चूज करेंगे हम। नेक्स्ट है मोना और अमी। मोना कह रही है who is that man, Mona पूछ रही है वो आदमी कौन है। अमी जवाब दे रही है लेकिन डिस्क्राइबिंग पर्सन है ना, पर्सन को डिस्क्राइब करते हुए वो जवाब देगी। That is the man whose son is in the army, ये वो आदमी है जिनका बेटा आर्मी में है। समझ गए, क्योंकि पर्सन को डिस्क्राइब करना है। I will find out, मैं पता लगाऊंगी। I do not know, मुझे पता नहीं है। That is the school where that man works, ये वो स्कूल है जहाँ वो आदमी काम करता है। ये तीनों ही इररिलेवेंट है, मतलब उस अब पर्सन को डिस्क्राइब नहीं कर रहे, इसीलिए वो तीनों ही नहीं आएंगे, तो वो बी ही ऑप्शन बचता है जो राइट आंसर है। और उसके बाद है next question, match the sentences with the correct functions. Correct functions को हम मैच करेंगे। अभी लगभग हर लेसन में ऐसा ही आ रहा है, तीन सेंटेंसेस दिए हुए हैं आपको, दो फंक्शन दिए हुए हैं, तो आपको किसी दो के साथ एक जो है वो मैच करना पड़ेगा। Since when has Devang been studying, इसका सिंस when Devang कब से पढ़ाई कर रहा है, तो ये क्या आ जाएगा, कब से बना, उसका आंसर में जवाब क्या है, छः बजे से पढ़ाई कर रहा है, चार बजे से पढ़ रहा है, नौ बजे से पढ़ रहा है, तो वो क्या है, नौ बजे, चार बजे, छः बजे, क्या हो जाएगा, पॉइंट ऑफ टाइम, इसीलिए इसके साथ point of time. How long have you been teaching, आप कब से पढ़ा रहे हैं, मैं दो घंटे से पढ़ा रही हूँ, दो साल से पढ़ा रही हूँ, चार साल से पढ़ा रही हूँ, मतलब वो क्या हुआ, अनसर्टेन टाइम, इसीलिए वो क्या आया, ड्यूरेशन ऑफ टाइम। थर्ड है since when have the children stopped playing cricket, बच्चों ने कब से क्रिकेट खेलना बंद कर दिया है, है ना। तो since when have the children stopped playing cricket, तो इसका मतलब हुआ बच्चों ने इतने बजे से क्रिकेट खेलना बंद कर दिया, तो इतने बजे से इतने बजे तक खेल रहे थे और अब उन्होंने खेलना बंद कर दिया है, तो ये भी क्या आएगा, पॉइंट ऑफ टाइम।
नेक्स्ट है study the data and answer the questions. Data को आप स्टडी करो और क्वेश्चंस के आंसर दो। अब ये जो डेटा दे रखा है, देखो डेटा में से हमको क्या करना होता है, इंफॉर्मेशन पूरी कलेक्ट करनी होती है और कलेक्ट भी करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो इसमें बहुत क्लियरली दिया हुआ होता है हर चीज़, तो सिर्फ हमको थोड़ा सा ध्यान में रखना होता है। जैसे Shanti Niketan 36 M G road Jamnagar पढ़ा हमने। उसके बाद है फ़ोन नंबर दे रखे हैं, फैक्स नंबर दे रखा है। Applications are invited for the following post. ये एक विज्ञापन की तरह होता है। शांति निकेतन, जो कि शांति निकेतन 36, उस प्लेस का नाम शांति निकेतन है और 36, और कहाँ पर है वो, एम जी रोड पर और जामनगर में। उसने ये एडवर्टाइजमेंट दिया है, विज्ञापन दिया है। और क्या कि इतनी पोस्ट पर, इतने पदों पर एप्लीकेशंस इनवाइट कर सकते हैं, मतलब हम कर रहे हैं, जिसको भी इस पद पे आना हो वो अपनी एप्लीकेशन हमको भेज सकते हैं। अभी कौन-कौन से पद खाली है, एक प्रिंसिपल, दूसरा वाइस प्रिंसिपल, तीसरा सुपरवाइज़र, है ना। तो तीन पद खाली हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन, कम से कम जो है शैक्षणिक लायकात जो होती है वो क्या होनी चाहिए, बीए एमएड, है ना। ये दो डिग्री आपके पास होनी चाहिए तो वही अप्लाई कर सकते हैं। इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स में send their application. Interested candidate का मतलब है जो रुचि रखते हैं ऐसे पदों पर काम करने के लिए, वो अपनी एप्लीकेशन हमको भेज सकते हैं। एप्लीकेशन माना आवेदन पत्र। And biodata within seven days of the advertisement. आज जो हमने हम विज्ञापन दे रहे हैं उसके विद इन सेवन डेज माना सात दिनों के अंदर अंदर अपना बायोडेटा, बायोडेटा का मतलब होता है अपनी पूरी जानकारी, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपकी एज, आपका धर्म, आपका अनुभव, आपने कहाँ पहले काम किया है, वो सब बायोडेटा में आ जाता है। तो उस जिस दिन पे विज्ञापन निकला उसके सात दिन के अंदर अंदर आप अपना बायोडेटा और एप्लीकेशन भेज सकते हैं। तो हम उस पर विचार करेंगे और आपको अगर लायक समझेंगे तो आपको वो नौकरी देंगे, है ना। टू, किसको भेजना है ये एप्लीकेशन और biodata? Shri M J Patel, managing trustee. ये शांति निकेतन के मैनेजिंग ट्रस्टी हैं श्री एम जे पटेल। अब हमको ये सारा समझ में आ गया कि ये विज्ञापन किसने दिया है, शांति निकेतन ने। किस पद के लिए, कौन से पदों के लिए दिया है, तीन पद है।
क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए? क्वालिफिकेशन माना शैक्षणिक लायकात कौन सी होनी चाहिए, कितने दिनों के अंदर अंदर बायोडेटा और एप्लीकेशन भेजनी है, किसको भेजनी है, एम जे पटेल कौन है, ये सारे सवालों के जवाब हमको आ रहे हैं। समझ गए? अब हमको देखना है कि हमसे कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। फर्स्ट है, who has given this advertisement, ये विज्ञापन किसने दिया है? तो ये विज्ञापन किसने दिया है? Shanti Niketan in Jamnagar has given this advertisement. Shanti नग, पूरा छत्तीस एम जी रोड लिखने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि शांति निकेतन एक संस्था है और उसने, और वो कहाँ आई हुई है? जामनगर में। तो Shanti Niketan in Jamnagar has given this advertisement. Who is mister Patel? आ गया क्वेश्चन कि मिस्टर पटेल कौन है? तो mister Patel is the managing trustee of the Shanti Niketan. तीसरा क्वेश्चन है, the candidate should send their application within. अब इस सेंटेंस को हमें पूरा करना है, आधा छूटा हुआ है। तो देखो ये आया है, the candidates may send their application and biodata within, within के बाद क्या है? Seven days of this advertisement. ये हमको within seven days of advertisement भी लिख सकते हो, ऑफ this advertisement, या विद इन सेवन डेज लिखोगे तो ये अधूरी जानकारी होगी, क्योंकि कौन से सात दिन, जिस दिन विज्ञापन आया उसके अंदर अंदर सात दिनों के, है ना, उसके बाद के सात दिन ऑफ this advertisement भी जोड़ देना तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर रहेगा। चौथा, what is the minimum qualification required, है ना, मिनिमम माना कम से कम शैक्षणिक लायकात कितनी चाहिए। The minimum qualification required is B A M Ed, है ना। तो हमको सारे जवाब इस डाटा, डेटा में मिल रहे हैं, हमको कोई डिफिकल्टी नहीं होगी, सिर्फ हमको समझना है। ये लेसन यहीं ख़त्म होता है, यहाँ पे आपका कोर्स भी ख़त्म होता है। और अब हमें उम्मीद है कि हम जल्दी ही मिलेंगे और आपकी जो भी डिफ़िकल्टीज होंगी उनको सॉल्व करेंगे, ग्रामर से रिलेटेड, आपके लेसन से रिलेटेड। तब तक आपको जो भी टॉपिक्स दिए गए थे उन पे भी आपको अपनी असाइनमेंट नोटबुक वो आपको कंप्लीट करनी है और आपको अपनी वर्कबुक भी कंप्लीट करनी है। ये आपका लास्ट लेसन था, आपके दस लेसन्स पूरे हो रहे हैं, तो छः तक तो आपकी सारी एक्सट्रैक्ट और ये सब क्वेश्चंस और ये सब पूरा होना चाहिए।
फुल वर्कबुक कंप्लीट होनी चाहिए छः लेसन तक और सातवें लेसन से सात, आठ, नौ, दस, चार लेसन्स की आपका एक्सट्रैक्ट और ट्रू फॉल्स और शॉर्ट नोट को छोड़कर बाकी आपका कंप्लीट होना चाहिए। तो हम जल्दी ही मिलेंगे, आपकी वर्कबुक चेक होगी, सब कुछ आपका जैसे रूटीन में पहले चल रहा था वैसे उम्मीद है हमें कि वैसे ही चलेगा। तब तक के लिए आप, आपने वैकेशन भी एंजॉय कर ली, सब कुछ कर लिया, अब आपको सीरियस होना है, आपको बहुत कम टाइम मिलेगा अब आपको पढ़ाई के लिए। तो और पढ़ने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है, मटेरियल ज़्यादा है, टाइम कम है, तो हमें ध्यान देना है। और आप अपना और अपने हेल्थ का, सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे। तब तक के लिए thanks.